गुड इवनिंग दोस्तों, मेजर लीग बेसबॉल के बारे में हम बात करेंगे। ये जो मैच होने वाला है CR vs PBP के दरमियान, इस वीडियो में दोस्तों हम आपके साथ टीम एनालिसिस करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको की प्लेयर्स के बारे में जानकारी, प्लेयर स्टेटस और top class captain vice captain options भी बताएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, इस मैच से जुड़ी कोई भी जानकारी और दोस्तों फाइनल अपडेटेड टीम्स पाने के लिए आप हमसे हमारी टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो सकते हो। टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। प्यारे दोस्तों, टेलीग्राम पर आपको चार टीम्स, जिसमें से दो ग्रैंड लीग और एक हेड टू हेड और एक स्मॉल लीग टीम भी होगा। तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हम दोनों टीम्स की रीसेंट परफॉर्मेंस पर एक नज़र डालते हैं और देखते हैं कि दोनों टीम्स में कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग टीम है। हालांकि दोस्तों पहले मैं आपको बताते चलूं कि दोनों टीम्स उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम्स है नहीं। आ, बात करेंगे सीआर की, तो लास्ट फाइव मैच में दोस्तों इसने कोई मैच तो जीता नहीं है। पीबीपी की बात करेंगे, लास्ट फाइव मैच में इन्होंने दो मैच जीते हैं। तो देखा जाए यहाँ पर पीबीपी की टीम आगे देखने को मिल रही है। अब बात करती है दोस्तों टोटल मैच की। टोटल मैच की बात करेंगे दोस्तों, अभी तक लास्ट 25 मैच में देखा जाए तो पीबीपी जो टीम है इन्होंने 10 मैच जीते हैं 25 मैच में। अगर सीआर की बात करेंगे, सीआर ने 24 मैच में दोस्तों, I am sorry I am sorry दोस्तों, पीबीपी की बात करेंगे 24 मैच में इन्होंने 10 मैच जीते हैं और 25 मैच में केवल 3 मैच दोस्तों सीआर की टीम जीत पाई है। तो यहां पर भी आपको पीबीपी की टीम आगे देखने को मिलेगी। हेड टू हेड की बात करेंगे, last five head to head match में दोस्तों दो तीन का रेशो आपको देखने को मिल जाएगा। तो कुल मिला के यहाँ पर पीबीपी की टीम अच्छी टीम है, स्ट्रॉन्ग टीम है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे डिटेल में player by player. Pitcher section की बात करते हैं, दो ऑप्शन यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे। दोनों में से दोस्तों अगर देखा जाए तो पहला वाला ऑप्शन ज़्यादा कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा। पीबीपी यानी टॉप क्लास टीम की तरफ से प्लेयर है और साथ ही साथ इसकी बैटिंग एवरेज टेन प्लस है। और नीचे वाले की बात करेंगे फाइव प्लस इसकी बैटिंग एवरेज है। और best captaincy options for grand league की बात करेंगे, जे ब्रू बकेर दोस्तों कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे, थोड़े से आपको हाई ग्रेड में मिलेंगे। और उसके बाद दोस्तों ये सी ओवरटन की बात करेंगे, हाईली रिस्की ग्रैंड लीग में कैप्टनसी के लिए ठीक रहने वाले हैं। हालांकि दोस्तों हेड टू हेड में इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रखा जा सकता है। कैचर सेक्शन की बात करेंगे, कल के मैच में दोस्तों ये जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है सीआर की तरफ से, इसने 36 ड्रीम इलेवन पॉइंट स्कोर किए थे और एक होम रन भी स्कोर किया था। तो फिर से कैप्टनसी के लिए एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेगा और इस प्लेयर से single run, double run, home run और दोस्तों ट्रिपल रन की भी उम्मीद की जा सकती है। बेस्ट ऑप्शन और बेस्ट ऑप्शन है। और वही दोस्तों ये वाला ऑप्शन सिर्फ वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा। लास्ट मैच में इसमें भी दो, इसने भी दोस्तों I think 18 dream eleven points का स्कोर किया था। ये भी दोस्तों ठीक रहेगा वाइस कैप्टनसी के लिए, लेकिन इस वाले ऑप्शन को आप कैप्टन ट्राई ज़रूर कर लेना अगर आप सिक्स टीम्स के साथ खेलना चाहते हो। इनफील्डर आउटफील्डर सेक्शन की बात करेंगे, पहले आपको बताते चलूं कि ये मैच ज़्यादातर मेरे अंदाज से ग्रैंड लीग के लिए ठीक रहेगा, लेकिन अगर आप खेलना ही चाहते हो हेड टू हेड तो वो भी आपको मिल जाएगा। मैं आपको बता चुका हूं कि इसका टीम आपको मिल जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर इन वाले प्लेयर्स की जो आपके सामने इस वक्त फ्लैश हो रहे हैं। तो यहाँ पर डी बुर बी डुरी डुरी की बात करेंगे दोस्तों, ये कैप्टनसी के लिए ठीक नहीं है, आप इसको वाइस कैप्टन अपने ग्रैंड लीग टीम में ट्राई कर सकते हो। एम माउंट्स कैश की बात करेंगे, ये भी दोस्तों एज नॉर्मल प्लेयर आप पिकअप कर सकते हो। डी वल बैक की बात करेंगे, कैप्टनसी के लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे ग्रैंड लीग में। एम चेस की बात करेंगे, नॉर्मल ऑप्शन है। के हेज की बात करेंगे, नॉर्मल ऑप्शन है, आपको पंद्रह से बीस पॉइंट या दस से पंद्रह पॉइंट स्कोर करके दे सकता है, या ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों आपसे आप इससे सिंगल रन डबल रन की उम्मीद लगा सकते हो। के, के फ्रेमर की बात करेंगे, नॉर्मल ऑप्शन है। मॉर्गन नॉर्मल ऑप्शन है। इसके अलावा नीचे की बात करेंगे, जे वेंट मैटर की बात करेंगे, सिंपल ऑप्शंस है, इनमें से कोई भी प्लेयर कैप्टनसी के लिए ठीक नहीं रहेगा। एक ऑप्शन मैंने आपको कैप्टनसी के लिए ठीक बता दिया, वो दोस्तों यहाँ पर डी वॉल बैक दोस्तों पीबीपी की तरफ से मैंने कैप्टन ऑप्शन बता दिया अच्छा, और ये वाला ऑप्शन वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा। बाकी दोस्तों कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं रहेगा। आउटफील्डर सेक्शन की बात करेंगे, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, घंटा दबा दे लेटेस्ट ड्रीम इलेवन की वीडियोज़ को सबसे पहले देखने के लिए। बी रेनॉल्ड्स कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे, टी फैम वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे, बी गैमल दोस्तों वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे, टी नेकन की बात करेंगे दोस्तों ये कैप्टनसी के लिए ठीक रहेंगे। और इसके अलावा नीचे जो ऑप्शन है दोस्तों मेरे अंदाज से इनमें कोई भी ऑप्शन कैप्टनसी के लिए ठीक नहीं रहने वाला है। बी रेनॉल्ड्स से होम रन की उम्मीद की जा सकती है और साथ ही साथ दोस्तों आप इसे double run, runs batted in, run scored या स्टोलन बेस की उम्मीद लगा सकते हो। बैटिंग एवरेज अप टू फिफ्टीन है इसकी। टी फैम दोस्तों वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा। बी गैमल दोस्तों वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा। टी निक्यान को कैप्टन ट्राई कर लेना अगर आप ग्रैंड लीग खेलना चाहते हो। इस प्लेयर से आप अच्छे पॉइंट्स की उम्मीद लगा सकते हो। एलमोरा लास्ट मैच में दोस्तों इलेवन पॉइंट्स का स्कोर किया था आई थिंक। वही दोस्तों अगर जे मेरस मेर्स निक की बात करेंगे, ये भी नॉर्मल ऑप्शन है। टी फेडरल नॉर्मल ऑप्शन है। इनमें से कोई भी ऑप्शन कैप्टनसी के लिए ठीक नहीं रहेगा। दोस्तों एक तो मैंने आपको कैप्टन बता दिया टी स्टेप्सन से, एक ऑप्शन ये है, दोनों ग्रैंड ग्रैंड लीग के लिए ये वाले ठीक रहेंगे, तो टोटल हो गए तीन, तीसरा और ये रहा चौथा ऑप्शन डी वॉलबैग। चौथे ऑप्शन के साथ साथ मैंने आपको बता दिया बी रेनाल्डस पांचवा ऑप्शन, पांचवें ऑप्शन के साथ साथ टी निकार मैंने आपको बता दिया छठा ऑप्शन। तो टोटल जो टोटल ऑप्शन है मैंने आपको छः बता दिए छः ग्रैंड लीग टीम्स के लिए। अब दोस्तों आपको टीम्स मिलेंगे टेलीग्राम पर, head to head small league और ग्रैंड लीग। फिलहाल यहाँ से आप दीजिए इजाज़त, bye bye and best of luck, love you to all.